नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RK Verma electrical पर। तो दोस्तों वीडियो में डिस्कस करेंगे हम आज इसरो यानी इंडियन स्पेस रिसर्च सेंटर का ये पेपर है आपका टेक्नीशियन बी ELECTRICIAN TRADE से संबंधित। और एग्ज़ाम डेट की बात करें तो आपका 2 जून 2019 का ये पेपर है और 2 घंटे के लिए इसको आपको समय दिया जाता है और ओवरऑल आपको 320 मिनट इसमें 320 मिनट यानी इतने मार्क का आपको क्वेश्चन पेपर होता है। तो चलिए फिर विस्तार से बात करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन है आपका, तीन संधारित्र की धारिता का अनुपात आपको एक अनुपात दो अनुपात तीन और उनके आर पार वोल्टताओं का अनुपात तीन अनुपात दो अनुपात एक हो तो संधारित्रों में ऊर्जा भंडारण का अनुपात कितना रहेगा। तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको आसान भी है, आप निकाल सकते हैं। तो चलिए फिर निकाल कर देखते हैं। संधारित्र की जो ऊर्जा भंडारण किस प्रकार आप निकाल सकते हैं, तो आपका E is equal to आपका एक बटे दो सी इंटू वी स्क्वायर, इस प्रकार आप आसानी से निकाल सकते हैं। तो आपको ई वन निकालना है, तो आपको धारिताओं का अनुपात दिया गया है, तो आपको पहले अनुपात देख लेते हैं। तो पहले का आपका सी टू सी और आपको थ्री सी इस प्रकार रहना है। धारित धारिता C one C two C three आपकी इस प्रकार रहनी है और आपके we one we to आपके we one आपको three V, V two two V और आपके we three आपका वी रहना है। तो इस प्रकार यहाँ से आप मान रख के आप निकाल सकते हैं। जैसे आपको पहला मैं निकाल कर बता दे रहा हूँ आपको, E one is equal to आप कैसे निकालेंगे, एक बटे दो सी इंटू we square. तो सी का मान आपको क्या अनुपात दे रखा है आपका, धारिता सी है और आपका वोल्टेज थ्री बी यानी थ्री बी का स्क्वायर होल स्क्वायर। तो इस यहाँ से निकल कर आ जाएगा एक बटे दो इंटू सी गुणे तीन तिया नौ इंटू वी स्क्वायर. तो यहाँ से निकल कर आ जाएगा आगे, सॉल्व करेंगे जब तो नौ बटे दो नौ बटे दो सी इंटू वी स्क्वायर. इसी प्रकार आप निकालेंगे ई टू ई थ्री आप निकालेंगे और उनका अनुपात करेंगे तो अनुपात आपका बीस का राइट आंसर निकल कर आ जाएगा। तो आगे चलते हैं। डीसी मशीनों में अंतर्ध्रुवों प्रयुक्त किया जाता है, यानी एंटरपोल्स का यूज़ क्यों किया जाता है? तो देखते हैं। पहला ऑप्शन है आपका आर्मेचर प्रतिक्रिया प्रभाव को कम करने के लिए, कोगन के प्रभाव को कम करने के लिए, रिंगण के प्रभाव को कम करने के लिए, इनमें से कोई नहीं। तो आपका आपने देखा होगा इंटरपोल आपके इस प्रकार होते हैं डीसी मशीनों में, ये आपके मेन पोल होते हैं। किसी भी मोटर में आपके मेन पोल इस प्रकार होते हैं और उनके मध्य जो आपके पोल लगाए जाते हैं, छोटे-छोटे पोल जो होते हैं वो आपके एंटरपोल होते हैं। और इनकी वाइंडिंग जो आपकी का कनेक्शन जो किया जाता है वो आपका आर्मेचर के आपके सीरीज में किया जाता है। ये आपसे ये भी पूछ लिया जाता है। तो ये आपके आर्मेचर प्रतिक्रिया को कम करने के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं। तो राइट आंसर आपका ए रहेगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे चलते हैं। शक्ति गुणक को सुधारने के लिए किस मोटर का प्रयोग में लाया जाता है, यानी पावर फैक्टर को सुधार करने के लिए कौन सी मोटर प्रयोग में लाई जाती है? तो आपका पहला आंसर है प्रेरण मोटर, दूसरा आपका है अवबाही पाली तुल्यकाली मोटर, डीसी सीरीज मोटर, अवबाही पाली तुल्यकाली मोटर। तो यानी आपका induction motor, under excited synchronous motor, series motor और ओवर एक्साइटेड सिंक्रोनस मोटर। तो राइट आंसर की बात करें तो आपका ओवर एक्साइटेड सिंक्रोनस मोटर रहेगी, जिसका प्रयोग हम पावर फैक्टर को इम्प्रूव करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है और इसको बिना लोड के ओवर एक्साइटेड करंट पर चलाया जाता है। इससे आपका पावर फैक्टर इंप्रूव किया जाता है। तो राइट आंसर आपका डी रहेगा। आगे बढ़ते हैं। रूपक गुणांक का अनुपात होता है, यानी form factor is the ratio of, form factor आपका किस किस का रेशियो होता है? तो आपका average value to peak value, peak value to average value, RMS value, average value to RMS value या RMS value to average value. तो आपका फ्रॉम फैक्टर जो होता है वो आपका आरएमएस मान और औसत मान का आपका अनुपात होता है। तो राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर आपका डी रहेगा। दोस्तों एक और होता है आपका पीक फैक्टर। तो पीक फैक्टर आपका अधिकतम मान बटे आरएमएस मान होता है। इस प्रकार आप पीक फैक्टर भी निकाल सकते हैं। तो आगे चलते हैं।
ट्रांसफार्मर में अधिकतम दक्षता के लिए क्या कंडीशन होती है? The condition of for maximum efficiency in transformer is, यानी क्या होता है, copper loss is equal to zero, यानी कॉपर लॉस आपके शून्य के बराबर होते हैं। Copper loss is equal to zero यानी कोर लॉस आपके शून्य के बराबर होते हैं। Copper loss is equal to core loss यानी कोर लॉस आपके कॉपर लॉस के बराबर होते हैं, ए और बी दोनों। तो राइट आंसर की बात करें, जब आपका ट्रांसफार्मर अधिकतम दक्षता पर कार्य करता है तो उसके लिए कंडीशन होती है, यानी कॉपर लॉस बराबर आयरन लॉस के होते हैं। तो राइट आंसर आपका सी रहेगा। आगे चलते हैं। एक डीसी जनित्र में आर्मेचर प्रतिक्रिया से उत्पन्न होती है, यानी आर्मेचर रिएक्शन जो होती है वो आपके किसके द्वारा उत्पन्न होती है? तो आपका आर्मेचर करंट के द्वारा उत्पन्न होती है, फील्ड करंट के द्वारा उत्पन्न होती है, बोथ आर्मेचर और फील्ड करंट और आइदर फील्ड और आर्मेचर करंट। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि आपका आर्मेचर रिएक्शन क्या होती है, यानी आपका आर्मेचर फ्लक्स का मुख्य फ्लक्स पर जो प्रभाव होता है वो आपका आर्मेचर फ्लक्स, आर्मेचर प्रतिक्रिया यानी आर्मेचर रिएक्शन कहलाता है। तो राइट आंसर आपका सी रहेगा, यानी दोनों के आपके क्षेत्र और आर्मेचर धारा दोनों के प्रभाव के कारण आपकी आर्मेचर प्रक्रिया होती है। तो राइट आंसर आपका सी रहेगा। आगे चलते हैं। एस डब्ल्यू जी को मापने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। ये एस डब्ल्यू जी यानी स्टैंडर्ड वायर गेज मापी किसके लिए आपका प्रयोग में लाया जाता है? तो डायमीटर मापने के लिए, रेजिस्टेंस मापने के लिए, इंसुलेशन मापने के लिए, उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर की बात करें तो आपका राइट आंसर आपका व्यास मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता होगा, लाया जाता है, क्योंकि आपने देखा होगा एस डब्ल्यू जी जो होता है आपका एक गोल नुमा आपकी एक पत्ती होती है स्टील की, उसमें आपके खांचे कटे हुए होते हैं, ये आपके तार के व्यास को मापते हैं। इसमें जीरो से लेकर छत्तीस के आपके साइज होता है। तो राइट आंसर आपका ए रहेगा। आगे चलते हैं। परिपथ को से सुरक्षित रखने के लिए ई एल सी बी का प्रयोग में लाया जाता है, यानी किससे आपका बचाव के लिए ई एल सी बी का प्रयोग में लाया जाता है? तो आपका ओवर करंट के लिए, अति वोल्टेज के लिए, लीकेज करंट के लिए, उपरोक्त सभी। तो ई एल सी बी होती है आपकी। सबसे पहले हम ई एल सी बी की फुल फॉर्म जानते हैं, जान लेते हैं। ई एल सी बी यानी अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर, और इसकी जो करंट सेंसिटिविटी होती है वो आपकी 100 मिली एम्पियर 100 मिली एम्पियर होती है। और आपका ये प्रोटेक्शन जो देती है आपको, ये आपका लीकेज करंट से आपका प्रोटेक्शन प्रदान करती है। तो राइट आंसर आपका सी रहेगा। आगे चलते हैं। डेल्टा, त्रिकला डेल्टा संबंध में लाइन वोल्टेज क्या होता है? तो डेल्टा में आपका लाइन वोल्टेज फ़ेज़ वोल्टेज के आपके समान होता है। तो राइट आंसर आपका ए रहेगा। और स्टार की बात करें तो स्टार में लाइन वोल्टेज हमारा अंडर रूट तीन वी पी एच के होता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो राइट आंसर आपका ए रहेगा। आगे चलते हैं। सौर सेल की प्रतिरूपी वोल्टता परास यानी सौर सेल की वोल्टेज रेंज आपकी क्या होती है? तो point three voltage, point five voltage, point seven voltage, one voltage. तो राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर आपका पॉइंट फाइव वोल्टेज इसकी परास होती है। तो राइट आंसर आपका बी रहेगा। आगे चलते हैं। आरसी परिपथ का शक्ति गुणक होता है, तो आरसी परिपथ का शक्ति गुणक आपका अग्रगामी होता है। तो राइट आंसर आपका सी रहेगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एक सभी एग्जामों के लिए। अंत तक बने रहें वीडियो में और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर भी करते रहें। आगे देखते हैं। ताम्र तार का प्रतिरोध आर है, यानी आर प्रतिरोध का कोई तार है, समान अनुप्रस्थ क्षेत्र और समान उसका जो क्षेत्र है अनुप्रस्थ क्षेत्र वो आपका समान है, लेकिन दुगनी लंबाई के, यानी आपका इसकी लंबाई है लेकिन दुगनी लंबाई के हो है, तो यानी आपकी इसकी लंबाई एल है, यानी आपका कोई दूसरा तार है उसकी दोगुनी लंबाई है यानी टू एल है, तो आपका प्रतिरोध भी आपका टू are हो जाएगा। दुगनी लंबाई के ऐसे चार प्रतिरोधों को समांतर में जोड़ा गया है, तो आपका नेट प्रतिरोध क्या होगा? तो देख लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही आसान है। यानी कोई तार है जिसका प्रतिरोध आपका टू are है और आपको चार ऐसे प्रतिरोध हैं जिनको समांतर में जोड़ा गया है, और तो तुल्य प्रतिरोध कितना आएगा? तो समांतर में जोड़ने पर आपका चार नीचे आएगा क्योंकि समान मान के होते हैं, तो आर वाई आपका एन हो जाता है, यानी टोटल रेजिस्टेंस जितना होता है तार का और जितने आपके जितने आपको समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, यानी जितनी संख्या में, यानी तीन है तो तीन होता है, यानी चार है तो चार, तो आपको दो दूनी चार, तो राइट आंसर आपका आर बाई टू इस प्रकार निकल कर आ जाएगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो राइट आंसर आपका बी रहेगा, आर बाई टू। आगे बढ़ते हैं। धारा ट्रांसफार्मर को के लिए प्रयोग किया जाता है, यानी करंट ट्रांसफार्मर का आपका क्यों यूज़ किया जाता है? तो आपका For measurement measurement of high alternative current, यानी उच्च प्रत्यावर्ती धारा को मापने के लिए आपका धारा ट्रांसफार्मर का उपयोग किया जाता है। और पीटी की बात करें तो उच्च वोल्टता मापने के लिए आपका पोटेंशियल ट्रांसफार्मर का उपयोग किया जाता है। तो राइट आंसर आपका बी रहेगा। भारतीय विद्युत नियम के अनुसार अनुमन्य आवर्ती विचरण है, यानी आपकी जो फ्रीक्वेंसी का वेरिएशन होता है इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल के अनुसार तो आपका तीन परसेंट होता है, यानी आपकी प्लस माइनस तीन परसेंट आपकी कम ज़्यादा हो सकती है। तो राइट आंसर आपका बी रहेगा। आगे देखते हैं, सप्लाई आवृत्ति पचास हर्ट्ज है तो बारह ध्रुव तुल्यकाली मोटर का तुल्यकाली वेग क्या होगा? तो बहुत ही आसान है, निकाल सकते हैं आपका N S is equal to one twenty गुणे एफ अपॉन पी, इस प्रकार आप निकाल सकते हैं। तो यहाँ से आपका वन ट्वेंटी गुणे एफ यानी फ्रीक्वेंसी पचास हर्ट्ज और पी आपको बारह पोल दिए गए हैं, तो बारह से आपका दस यानी पाँच सौ हर्ट्ज, पाँच सौ पाँच सौ आर पी एम इसका राइट आंसर रहेगा। तो राइट आंसर आपका डी होगा। आगे चलते हैं, ऊर्जा मापी के लिए एल्यूमिनियम डिस्क में छिद्र किस लिए किए जाते हैं? तो आपका क्रीपिंग दोष को कम करने के लिए आपका, यानी विसर्पण दौड़ को कम करने के लिए आपका ऊर्जा मापी में छेद कर दिए जाते हैं। तो राइट आंसर आपका बी रहेगा। भारत भारतीय विद्युत मानक के अनुसार निम्न तथा मध्यम वोल्टम में अनुबंधीय वोल्टता विचरण कितना होता है, यानी लो एवं मीडियम वोल्टेज में आपका वेरिएशन कितना होता है? तो राइट आंसर आपका छः परसेंट रहेगा, क्योंकि प्लस माइनस आपका सिक्स परसेंट का वेरिएशन कर सकते हैं। और हाई की बात करें तो एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज और उच्च हाई वोल्टेज के लिए आपका प्लस माइनस आपका बारह परसेंट होता है। किस नियम के अनुसार एक डीसी मोटर में विरोधी विद्युत वाहक बल अनुप्रयुक्त वोल्टता के विरोध करता है? तो यानी लेंज के नियम के अनुसार अपने जिसके कारण उत्पन्न होता है वह उसका विरोध करता है। तो राइट आंसर आपका लेंज का नियम रहेगा। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। वेव तरंग में कुंडलन समांतर पथ होने हैं, यानी आपके ट्रिपल एक्स वेव में आपके समांतर पथ होते हैं। तो बेसिकली आपके वेव कुंडलन में समांतर पथों की संख्या आपकी दो होती है और आपसे ट्रिपल एक्स के लिए पूछा गया है तो आपके तीन दूनी छः, यानी राइट आंसर आपका छः रहेगा। आगे चलते हैं, एक डीसी जनित का खुला पथ अभिलक्षण उस अभिलक्षण को कहते हैं। तो आपका इंटरनल कनेक्टिविटी कहलाता है। तो राइट आंसर आपका बी रहेगा। स्कॉट कनेक्शन ट्रांसफार्मर स्कॉट कनेक्शन आपको कहा कहा जाता है? तो आपको टीटी कनेक्शन भी कहा जाता है। तो दोस्तों ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इस वीडियो में आपसे डिस्कस किए गए हैं। उम्मीद करता हूँ सभी क्वेश्चन आपको अच्छे लगे होंगे और समझ भी आए होंगे। तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा लाइक और शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो इस तरह का नोटिफिकेशन और वीडियो पाने के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों।